अयोध्या बाबरी मस्जित के पच्छकार हाजी मुहम्मद का अयोध्या विवाद को लेकर बड़ा बयान हाजी मुहम्मद का कहना है कि मुस्लिम हक में फैसला आया तब भी वह नहीं बनाएंगे मस्जित उस जगा को घेर कर छोड़ देंगे वह इसलिए ऐसा करेंगे कि जिससे देश के आमान चैन बनी रहें देश में विवाद नहीं हो इसके लिए वह नहीं बनाएंगे मस्जित लेकिन उनका कहना यह भी है कि उस जमीन पर नहीं बनने देंगे मंदेश देखिए अगर मेरे हक में फैसला आता है तो मैं सोचूँगा वहां क्या करना है और मैं यतना जरूर कहूं कि मुल्क की तबाही बर्बादी नहो तो इसलिए उतनी जमीन छोड़के मैं उसको घेर कर दूँगा फिर बाद में सोचेंगे मुल्क यही मजजित अपवा नहीं वाएंगे यह मैं अभी किस कहा ऐसे कुछ नहीं कहा सा मैं यह अतनी जमीन छोड़ दूगा वहां क्या करना है यह हम नहीं के साथ आज उसके बाद जो मंदिर बनाना बना वे हमें कोई साथ नहीं है अगर आपके पक्ष में फैस्ट नहीं आता है वे पक्ष में फैस्ट आता है तो तो अधालत के उपर है हमारे फाक्ष में तो वो जाने है हमारे फाक्ष में आएगा तो मैं इसा करूं अगर हमारे नहीं आया तो भाई क्या हो मंदिर बना कुछ भी करे हमें क्या इतराज है क्या लगता है चत्चा कि यह विवाद अब समाप्स हो जाना चाहिए आप लोग अहम पक्षकार हैं तो अगर कहीं भी एक जन्भावना लोगों की है मंदिर को लेकर देखिए वो तो हर आदमी के अपनी अपनी भावना है वो हम नहीं कह सकते लेकिन हम नहीं चाहते हैं इस बेवाद से मुल्क बरबाद नहीं तो बेतर है